हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। और फाइनली यहाँ पे मेरी बात जो है वो यूट्यूबर Manoj Dey से हो गई है। आप सभी जानते होंगे Manoj Dey को एक मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं उनके, और यहाँ पे वो यूट्यूब से रिलेटेड टॉपिक्स के ऊपर में वीडियो बनाते हैं। तो मैं बहुत टाइम से कोशिश कर रहा था उनसे बात करने का, लेकिन आज फाइनली उनसे बात मेरी हो गई है। और क्या-क्या बात हुई है वो सभी कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, ये आपसे पूरा का पूरा रिक्वेस्ट है मेरा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो को पूरा देखते हो तो यहाँ पे मैंने बहुत सारी चीजें जो है वो पूछी है आप सभी के लिए। और वीडियो को अगर आप पूरा देखोगे तो आप भी जान पाओगे कि वो मुझे क्या-क्या टिप्स दिए हैं। अगर आपको यूट्यूब चैनल ग्रो करना है, यूट्यूब चैनल को चलाना है, तो क्या-क्या आपको करना होगा वो सभी कुछ मैंने यहाँ पे Manoj Dey से पूछा। और मैंने हाँ बिल्कुल प्रमोशन की यहाँ पे बिल्कुल भी बात नहीं की है, तो अगर आप प्रमोशन सोच करके इस वीडियो को देख रहे हो तो ऐसा बिल्कुल भी मत देखना, क्योंकि उनके पास भी इतना मतलब टाइम नहीं है कि वो हर एक इंसान को प्रमोट कर पाए यूट्यूब पे। तो मैंने प्रमोशन का कोई बात नहीं किया, मैंने सिंपली उनको ये बताया कि मेरे भी हंड्रेड के सब्सक्राइबर जो है वो कंप्लीट हो गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मेरे जो रेगुलर वीडियो पे व्यूज हैं वो उतने अच्छे नहीं हैं, तो मैं उसको किस तरह से इंक्रीज कर सकता हूं, बाकी और भी बहुत सारी चीजें हैं। तो आप वीडियो में आगे तक जरूर बने रहिए और साथ ही साथ चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें, ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों, चलता हूं मोबाइल फोन की स्क्रीन पे, पूरा आपको चैट दिखाता हूं, उसके बाद में हम आगे की बात करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप जैसा कि देख सकते हो मैं अपने व्हाट्सएप पे आ गया हूँ और यहाँ पे मैंने मनोज भाई को आज ही मैसेज किया है, जिसमें मैंने बोला हाय मनोज भाई, this is Prakash here from traditional Guruji YouTube channel. तो यहाँ पे मनोज भाई का मुझे रिप्लाई आया इंस्टेंटली, जो कि है हेलो भाई और कैसे हो। तो यहाँ पे मैंने बोला अच्छा हूँ मैं भाई, आप बताओ कैसा चल रहा है सब। तो वो मनोज भाई का रिप्लाई आता है अभी तो रॉक कर रहा हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इनके वीडियोस पे अभी बहुत अच्छे व्यूज आ रहे हैं, चैनल बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है, तो रॉक कर रहे हैं मनोज भाई अभी। अब यहाँ पे मैंने रिप्लाई किया हाँ भाई लगे रहो, बहुत अच्छा काम कर रहे हो। तो उन्होंने एक स्माइल भेजा। फिर उसके बाद में उन्होंने मुझे भी कॉन्ग्रेचुलेसन बोला, तुमको भी कॉन्ग्रेचुलेसन हंड्रेड के के लिए। तो यहाँ पे मैंने thanks बोला मनोज भाई को, thanks भाई बट बहुत परेशान हूँ यार भाई, हर वीडियो पे एवरेज व्यू बहुत कम है, क्या करूं? मैंने ये सवाल उनसे पूछा। तो मनोज भाई ने मुझे बोला व्यूज़ बढ़ाने के लिए सबसे पहले तो रेगुलर रहना होगा, जो कि बिल्कुल सही बात है। मैं भी अपने वीडियोस में बताता हूं इस टॉपिक के बारे में कि रेगुलर अगर, अगर आप रहते हो तो आपके वीडियो पे बहुत अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं और सब कुछ अच्छा रहता है। वहाँ पे फिर साथ में मनोज भाई बोलते हैं और साथ में कुछ ऐसा धमाका करो जो किसी ने नहीं किया तब मजा आएगा। मतलब कि सिंपली यहाँ पे मैं बात करूँ तो मनोज भाई बता रहे हैं अपने विलेज वाले ब्लॉग के बारे में, मतलब वो ब्लॉगिंग का चैनल बना करके जो एक वीडियो डाले थे जिसमें मनोज भाई अपना घर के बारे में बताए थे, उस वीडियो से ही मनोज भाई यहाँ पे पूरा का पूरा पॉपुलर हुए हैं। उन्होंने भी कई वीडियोस में बताया है, तो वही धमाका के बारे में ये बोल रहे हैं। मैं समझ गया और मैं यहाँ पे बोलता हूँ ओके अच्छा भाई, thanks for advice. उसके बाद में मैंने बोला अच्छा एक बात बताओ, अभी आपकी अर्निंग कितनी हो जाती है? ऑलमोस्ट सभी वीडियो लाख के पार जाता है। तो यहाँ पे मनोज भाई का रिप्लाई आता है कि हाँ भाई अभी डेली के पाँच हज़ार तक मिल जाते हैं एडसेंस से और बाकी स्पॉन्सरशिप से अलग है। मतलब पर डे का पाँच हज़ार मनोज भाई कमा रहे हैं अपने यूट्यूब के चैनल से। तो मैंने बोला चलो वाओ भाई, super, all the very best. And उसके बाद में मनोज भाई ने मुझे बोला थैंक्स भाई, चलो बाय, कुछ काम है। तो मैंने भी उनको बाय बोला और उन्होंने स्माइली भेजा। तो ये पूरा का पूरा चैट है दोस्तों।
तो दोस्तों अभी फाइनली आपने यहाँ पे पूरा का पूरा चैट जो है वो देख लिया और ये चैट आप सिर्फ इसलिए देखने आए थे क्योंकि आपको पता है कि Manoj Dey se bat करना इतना आसान नहीं है सभी के लिए। आप सभी चाहते हो कि उनसे एक बार आप बात करो, अपने चैनल को प्रमोट करवाओ और उनसे जो भी टिप्स है वो यूट्यूब पे वीडियोस तो बनाते ही हैं, लेकिन आप पर्सनली भी चाहते हो कि वो आपके चैनल को देखें और आपके वीडियो के हिसाब से, आपके चैनल के हिसाब से आपको टिप्स दें। इसी चक्कर में आपने पूरा का पूरा ये वीडियो को देखा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, ये वीडियो से आपको बहुत ही बड़ा एक मैं सीख यहाँ पे देने वाला हूं। दोस्तों ये जो वीडियो है ना, ये पूरा का पूरा फेक है। जो व्हाट्सएप चैट मैंने आपको दिखाया वो फेक है, वो यहाँ पे Manoj Dey नहीं है। मनोज नाम का ही मेरा एक फ्रेंड है जिससे मैंने चैट किया है और पूरा मैंने उसको बताया था कि मैं जो जो बोलूँ ना उसका उसी तरह से रिप्लाई देना, तो पूरा मुझे उसने उसी तरह से रिप्लाई भी दिया। Manoj Dey बनके वो बंदा मेरे से बात किया है। अब दोस्तों आप यहाँ पे सोचोगे कि अरे यार मतलब टाइम आपका बर्बाद हो गया, मैंने कुछ फेक चीज आपको दिखा दिया, मैं अपने व्यूज ले रहा हूं, मैं अपने सब्सक्राइबर ले रहा हूं, आपके मन में ये चीज जरूर आएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा दिमाग लगाना है। अगर आप सोचने वाले होगे ना तो आप बिल्कुल सोचोगे कि आप इस वीडियो में अभी तक क्यों आकर के देख रहे हो। मैंने नाम यूज कर लिया Manoj Dey का, ठीक है, मुझे पता है Manoj Dey को भी यहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि मैं कुछ अलग सा करके आपको बताना चाहता हूँ। आप अभी तक ये वीडियो को क्यों देख रहे थे? आपके मन में सीधा सीधा यही था कि हाँ Manoj Dey का चैट मुझे देखने को मिलेगा, इस वजह से आप इंटरेस्टेड थे वीडियो में, इसलिए आपने क्लिक किया वीडियो पे, वीडियो को आप इसलिए पूरा देखे हो। लेकिन अभी मैं अगर आपको ये चीज नहीं बताता ना तो आप इस चीज को मान भी लेते कि मैंने Manoj Dey से ही बात किया है। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैंने एक नया तरीका, मैंने एक नया दिमाग लगाया जिससे कि आप लोग अट्रैक्ट हो रहे हो। मतलब कि आप सभी जानते हैं कि Manoj Dey को लगभग सभी दुनिया में जानते हैं, जितने भी यूट्यूब पे क्रिएटर्स हैं लगभग सभी जानते हैं और सभी कोई उनसे बात करना चाहते हैं और उनसे रिलेटेड कुछ भी टॉपिक हो लोग उसको देखना चाहते हैं। बस इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाया ताकि लोगों के नजरों में मैं पहुंच सकूं, ये मेरा वीडियो लोगों तक पहुंच सके और उनको ये पता चले कि मैं भी कोई एक क्रिएटर हूं जिससे कि मेरा भी यूट्यूब चैनल ग्रो हो। तो सिंपली मैंने दिमाग लगाया, मैंने उनके किसी कंटेंट को कॉपी नहीं किया, ना ही मैंने कुछ चीज किया है यहाँ पे। मैं सिर्फ उनका नाम यूज करके लोगों के अंदर एक मतलब सिंपली बताना चाहता था कि किस तरह से आप एक नया क्रिएटिविटी कंटेंट क्रिएट कर सकते हो और कुछ क्रिएटिविटी अगर आप क्रिएट करोगे ना तो लोग आपके कंटेंट को जरूर देखेंगे और पसंद करेंगे। दोस्तों आप भी इसी तरह से कुछ नया ट्राई कर सकते हो, कुछ ऐसा कर सकते हो जिससे कि आप लोगों के नजरों में आ जाओ और एक बार आप लोगों के नजरों में आ जाओगे ना तो उसके बाद में आप बस वीडियो बनाते जाओ, आपका वीडियो चलते जाएगा। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा और ये जो मैंने तरीका इस्तेमाल किया है ये तरीका भी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे लगता है ये वीडियो हो सकता है Manoj Dey के पास भी पहुंचे, तो Manoj Dey भाई आपको ये कैसा लगा हो सके तो आप भी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। मैं मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। So bye bye and take care all of you. Thank you so much for watching this video.